India vs Australia के बीच दूसरा ओडीआई मुकाबला विशाखापट्टनम में खेला गया। इस मुकाबले में भारतीय टीम को 10 विकेट से करारी हार का सामना करना पड़ा। इस मुकाबले की बात करें तो इस मुकाबले में भारतीय कप्तान रोहित शर्मा इस मुकाबले में वापसी कर रहे थे। वहीं ईशान किशन को टीम से बाहर कर दिया गया था, जहां पर ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। उनका ये फैसला सही साबित हुआ, क्योंकि भारतीय ओपनर इस मुकाबले में नहीं चल पाए, जहां पर शुभमन गिल पहले ही ओवर में आउट हो गए। उसके बाद रोहित शर्मा भी आउट हो गए। उसके बाद सूर्य कुमार यादव, विराट कोहली जैसे बड़े बड़े बल्लेबाज इस मुकाबले में नहीं चल पाए। वहीं मिचेल स्टार्क ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए पाँच विकेट अपने नाम किए। वहीं बात करें ऑस्ट्रेलिया की ओर से तो नेथन एलिस ने दो, वहीं शेन एबर्ट ने तीन विकेट अपने नाम किए। वहीं भारतीय बल्लेबाज इस मुकाबले में बेबस नजर आए, जहां पर हार्दिक पांड्या, KLrahul, ravindrajadeja जैसे बड़े बड़े बल्लेबाज इस मुकाबले में कुछ खास नहीं कर पाए और पूरी टीम 117 रनों पर ऑल आउट हो गई। ये ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टीम इंडिया का सबसे छोटा और ख़राब स्कोर है, जहां पर पूरी टीम 117 रनों पर ऑल आउट हो गई। तो क्या लगता है आपको तीसरे ओडीआई मुकाबले में भारतीय टीम अच्छी वापसी करेगी और ऑस्ट्रेलिया को हराकर सीरीज पर कब्जा करेगी? हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।